दोस्तो आज जो तारीक है वो है 1 सितंबर 2030 बहुत सारे अभी तक ऐसे लोग है जिन्नोंने अपने pen card को अधार card से link नहीं करा रखा अगर आपने भी अपने pen card को अधार card से link नहीं करा रखा तो आप बिल्कुल सभी वीडियो पे आएं आप इस वीडियो को देख सकते हैं कि कैसे आपने pen card को अधार card से link करा जाता है तो चलिए दोस्तों बिना देडी करें वीडियो को सुरू करते हैं और देखते हैं कि कैसे आपने pen card को अधार card से link करा जाता है दोस्तों सबसे पहले आपको Google पे लिखने है income tax इसको search कर देने और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ लिखा हुए home income tax department इस link पे आपको click कर देने और यहाँ पर आप देख सकते हैं इधर आपको दो option देखने को मिल रहा होगा link अधार status और link अधार जैसे अगर आपको check करना है कि जो आपको pen card ही वह अधार अकार से link है या मिल नहीं है तो सब्सक्वाइब ऑप लिंक अधार status पे click कर सकते हैं और यहाँ पर आपको अपना pen number डाल देने नीचे यहांपर अधार नमबर डाल देने, और यहांपर आपको view link अधार श्क्रीटस पर click कर देने, तो यहांपर देख सकते हैं, इस तरह आपको यहांपर status हो गया, कि pen card जो है अधार कार्ट से link नहीं है, तो यहां पर link अधार दिख रहा हुआ, इस पर आपको click कर देना है, तो यहां पर देख सकते हैं, इस तरह page open हुआ, यहां पर नीचे देख सकते हैं, तरह pen लिखा हुआ, यहां पर आपको अपना pen number डाल देना है, नीचे अधार नमबर डाल देने हैं और यहाँ पर नीचे validate वाले option पर आपको click कर देने हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह आपके पास से यहाँ पर message आजाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि आगर आपको अपना pen card को अधार card से link करना है तो एक हजार उपी के आपको payment करनी पड़ेगे तो यहाँ पर नीचे continue to pay throw e-pay tax लिखा हुआ है इस पर आपको click कर देने हैं और यहाँ पर आपको अपना pen number डाल देना है जो pen number आप यहाँ पर लिखेंगे वही same pen number आपको यहाँ लिख देना है और नीचे mobile number लिख देना है और यहाँ पर नीचे यहाँ पर continue को option जो है highlight हो जाएगा इस पर आपको click कर देने हैं अब यहाँ पर OTP आया होगा जो mobile number आपने डाल लाता है उस पर एक OTP आया हो OTP डालके आपको नीचे यह continue पर click कर देना है तो यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका pen card है वह successfully verified हो चुका है तो यहाँ पर जो आपका pen card में नाम लिखा होगा वह नाम भी इदर आगया और यहाँ पर आपको continue वाले option पर click कर देने तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह page open हो गया अब यहाँ पर देख सकते हैं इदर लिखा होगा income tax इसमें नीचे लिखा होगा proceed इस पर आपको click कर देने और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ लिखा है assessment year यहाँ पर आपको नीचे अधर डिस्रीट का एक option मिल जाएगा जो कि यहाँ इस पर आपको click कर देने और यहाँ पर नीचे यहाँ पर देख सकते हैं सब टाइप ओपेमेंट में यहवाल option select कर लेंगे जो कि यह fee for delay in linking pen with अधार इस पर आपको click कर देने और नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह page open हुआ इसको आपको नीचे कर लेंगे और नीचे करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं आपको 1000 पी इदर payment करनी पड़ेगी यहाँ पर continue पर click कर देने अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इदर आपको payment करनी है तो जिस भी bank में आपका account वो bank आपको select कर लेंगे अगर आप net banking करें तो net bank से select कर लेंगे debit card से करें तो debit card select कर लेंगे जिससे भी आप कर देख सकते हैं इसको आपको select कर लेंगे और यहाँ पर continue पर click कर देने तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह page open हो गया तो यहाँ पर नीचे करेंगे यहाँ पर pay now का option है इसको pay पर click कर देने तो यहाँ पर आप देख सकते हैं term and condition आगया इसको आपको simply नीचे करके यहाँ प payment is successfully, यहाँ पर इस तरह आ जाएगा और यहाँ पर एक download को option आ रहा होगा इसको आपको download कर लेना है जो कि यहाँ पर कुछ इस तरह दिखेगा आपको इस slip को समाल के रख लेनी है तो यहाँ तक जो आया, आपको first step complete हो चुगा है अब आपको दबारा इसी website पर आना है और यहाँ पर link अधार है इस पर आपको दबारा क्लिक करदेने और आपर नीचे आपको इदर pen number डाल देने और नीचे अधार number डाल देने यहाँ पर validate वाले option पर आपको क्लिक करदेने अब यहां पर नीचे continue वाले option पर आपको click कर देने, अब यहां पर आपको क्या करना है, अब आपके जो अधार कार्ड में जो नाम लिखा हुआ है, वो नाम आपको यहां लिख देने, अपना यहां mobile number लिख देने, और नीचे यहां पर लिखा हुआ है, I have only year of birth in अधार यहां पर आप टिक कर देंगे, और यदि अगर आपके अधार कार्ड में date, birth और year लिखा हुआ है, यहां पर आप टिक कर देंगे, और उसके बाद यहां पर link अधार पर click कर देंगे, तो यहां पर जो आपके अपने mobile number डाला था, उस mobile number पर एक OTP गया है, OTP डालके आपको validate वाले option पर आपको click कर देंगे, तो यहां पर आप देख सकते हैं, इस तरह message आजाएगा, यह और अधार pen linking request has been received, और यहां पर लिखा हुआ है, please check the status after 48 hours, यहां नहीं करीब, दो दिन का time लगेगा इसको process होने में, दो दिन के वाद आप इस status को check करेंगे, तो जो आपका pen card ह यहां पर में ok फे click कर देंगा, और मैंने दोस्तों, आपको बताई ही राखा है, इक कैसे check करते peine card का aadar card को status को, यहां पर link आदार status पे klick कर देना है, लिख अपना pen number डालके, आदार number डालके, view link आदार status पे आपको click कर देना है, अपको यह पैयं कार्ड का status है, वो socio-कोट तो दोस्तों अब आपने देखा कि केतना असान है अपने पैन कार्ड को अधार कार्ड से लिंक करना है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो प्लीज इस वीडियो को लाइक, कमेंट, सेर और सब्सक्राइब करना न भुले यह अगर आप चैनल पर नहीं है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजए कि क्या ऐसे यह वीडियो इस चैनल पर आपको मिलते रहे है